नमस्कार प्यारे बच्चों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है टेक्स टार्गेट की क्लासिज में आज हमारा तीसरा लेक्चर है और आज जो तारीक है वो बड़ी ही शुब है बाइस तारीक आज अयोध्या में भी राम लला का क्या चल रहा है प्राण परतिष्ठा तो आप सभी को भी बहुत-बहुत मुबारक हो पुरे देश वास्तियों में खुशी की लहर है वोने भी चाहिए जिसके जो जगए है वो उन्हीं को मिलनी चाहिए किसी और का उस पर कोई राइट नहीं है चल ये जी कल हम लोगों ने आपको एक होमवर्क दिया था याद ह आए कि नहीं है तर याद है हो मर्क चलो फटा फट बताओ एक बार उस किस-किस बच्चे ने किया या किस-किस बच्चे नहीं किया एक दो बच्चे का मेरे पास पॉल भी आया कि सर इसमें थोड़ा-थोड़ा हमें दिक्कत हो रही है तो मैंने उसको कौन पर ही समझा जया करीबन तीन-चार बच्चों का तो आया था चलो कोई बात नहीं अब जिसको नहीं समझ में आया वह अंस्वर देख लें अपना अंस्वर मिला लें और मुझे बता देना कि आपका अंस्वर ठीक निकला है कि गलत निकला है चलो जी आज सारी है 22nd of 22nd of January 2024 चलो जी फटा फटा आजाओ जो हमने कल यह आपको यह question दिया था इसका अंस्वर लिख लेते हैं एक बार as soon as possible इसका आपका जो अंस्वर आएगा वो आएगा यह अंस्वर आएगा आपका कल मैंने solve किया था आपके लिए 1,28,440 यह आपका conclusion आएगा इसमें जो अंसर आएगा नॉर्मल इंकम निकाल लेना पीजी बीपी की इंकम निकाल लेना ठीक है नॉर्मल इंकम पीजी बीपी की इंकम निकाल लेना LTCG, STCG और Force Racing से जो भी आए टोटल करके आप उसके टेक्स निकाल दीजी और 4% का HEC उसमें एड कर दीजी यह इसका final answer हो रहाएगा 20 44,000 चलो बहुत बढ़िया आज अज हम बात करेंगे सरचार्ज को लेकर कल मैंने कहा था कि हम बात करेंगे सरचार्ज को लेकर यह कुछ topic है ये कुछ ऐसे topic है जो आते भी सबको है लेकिन question solve किसी से नहीं हो पाता सरचार्ज राम रट लिया क्यों सरचार्ज लगाया गया सरचार्ज के rate लट लिये concept क्या है actual में वो आपने जाना ही नहीं या फिर जाना तो उसकी practice नहीं कि आजकी class में हम सरचार्ज भी जानेंगे इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे क्या ये चीज है ये भी देखेंगे तो मैं आपको सरचार्ज का मतलब क्या है सरचार्ज का मतलब यह है कि लास्ट क्लास में आपको बतलाया था कि जब आप एक सर्टेन लिमिट के बार जब आप एक सर्टेन लिमिट मैं कल की पर तुछ क्लास आज रिवाइज नहीं करवा रहा हूं क्योंकि हो सकता है आपने रिवाइज कर लि मैंने बताया था कि जब आपकी इंकम up to a certain level पहुंच जाती है या उससे beyond पहुंच जाती है तो आपको सर्चाज लगाया जाता है जैसे अगर 50 लाग से अगर ज्यादा आपकी इंकम है तो आपके सर्चाज लगा जाएगा 10% एक करोड तक और एक करोड से उपर चली जाती है दो करोड तक सर्चाज लगा जाएगा 15% उससे उपर चली जाती है दो करोड से और पांच करोड तक सर्चाज लगा जाएगा 25% और लास्ट में सर्चाज लगा जाएगा 37% अबाव पांच करोड वाली इंकमबर अबाव 5 करोड पर तो सर्चार्च आया ठीक है कोई दिक्क सरकार को क्या लेना था अमीरों से और टैक्स लेना था बहुत बढ़िया लेकिन इसमें एक दिक्कत आई सर्चार्ज लगाने में दिक्कत नहीं आई सर्चार्ज जो इन्हों ने बैक इंकम पर भी लगा दिया उसमें एक दिक्कत आई सर दिक्कत क्या आई देखो आप मैक्स किसी आदमी से क्या ले सकते हो कोई अगर आज की डेट पर मैं बात करो अभी कोई मुझसे कहे कि हम आप से क्या ले सकते हैं तो अभी मेरे पास कपड़े पैने हुए है यह अपना क्या बहुत है पैन है मेरे पास अभी at the end, मेरे पास क्या है, ये दो चीज़े हैं मेरे पास, एस्यूम करके चलो, तो कोई इंसान मुझ से यही दो चीज़े ले सकता है, अब वो कहें मैं ये दो चीज़े तो लोगा ही लोगा, साथ में तुमारी किड़नी भी ले जाओंगा, मन का यार देखो ये गलत बात, ये ग इंसे इंकम कमाई, इतनी सी सरचार्ज की वज़े से बढ़ गया, इतना, सर कैसे बढ़ गया, डिटेल में डुस्क्स करेंगे, आगे चलते हुए, तो सबसे बड़ी दिक्कत यही आई, इसमें दिक्कत क्या आई, कि जो increase in tax है, जो increase in tax है, ज्यादा हो गया increase in income से, increase in income से और अगर ये वाली situation हो जाती है अगर ये वाली situation हो जाती है कि आपका increase in tax जादा है increase in income से तो obviously बात है फिर क्या किया जाएगा क्या किया जाएगा सर उसमें marginal relief का concept आता है सर marginal relief तो मुख़़ दूर की बात है आप मुझे एक बात बताओ क्या ये situation मेरी desirable है कि undesirable situation है please tell me क्या ये situation मेरी कि आपका tax rate जादा बढ़ गया आपको tax जादा देना पड़ा सरकार को और आपकी income कम होई सर ये तो गलत situation है ये undesirable situation है या कहूं unethical situation है ये मुख़़ गलत बात होई सरकार को जब इसका पता चला उन्होंने माना कि हाँ ये हमसे गलती हुई है हमने surcharge implement करवाया वियाद रखना surcharge किस पर लगता है total income पर किस से लिया जाता है non-resiviaнд plus resident से लिया जाता है क्यों क्योंकि सरकार की कमाई हो रही है तो ये दोनों से लिया जाता है then सरकार accepted कि हाया हमसे गलती हुई है चलो हम इसमें कुछ चेंजिस कर देते हैं हम आपको एक रिलीफ देते हैं क्या देते हैं रिलीफ देते हैं मुझे एक बात बताओ maximum marginal rate of 10 would be कितना होगा तर 100% इस line का मतलब क्या है इस line का मतलब यह है कि maximum marginal rate आप maximum मुझसे क्या ले सकते हो जो मैंने कमाया आप वो ले लो लेकिन मैंने जो कमाया वो तो ले ही रहे हो पीछे की जो मेरी income है उसका भी कुछ पार्ट लेकर जा रहे हो अभी example के साथ हम समझेंगे उसमें भी आपने हमसे कुछ extra charge कर लिया वो गलत बात है देखिए बात यह कि मैंने थोड़े से extra पैसे कमाये थे थोड़े से extra पैसे कम अगर मैंने 50,001 रुपीज कमाया एक रुपया कमाया तो क्या मेरा सर्चार्ज एक रुपय पर लगेगा या जो 50,001 रुपय का जो भी टेक्स आएगा मुझे उस पर सर्चार्ज देना पड़ेगा 15 पर तो यह बहुत ज्यादा नहीं हो गया कमाया वह कहता है एक रुपया ले लो मुझसे र मैंने फक्सक्रान इससे ज्यादा पीछे वालीट पर को खुळीगर सामने वाले को बोल देगा जहां से भी कमाया ऑर तो चोड़े करो तो एक रुपया क्योंकि तो मुझे तो दिक्कत वाली बात तो नहीं ने खा चलो एक काम करते हैं हम तुम्हें दे देते हैं मार्जिनल रिलीफ आपसे मार्जिनल टैक्स रेट कितना चार्ज किया जाता है 100% मतलब कितना कभाया उतना ले लो अब सरकार ने माना गी हाँ गलती हुई है तो आपको दे देते हैं मार्जिनल रिलीफ मार्जिनल रिलीफ दी कैसे जाएगी इसकी पूरी कि पूरी एक काल्कुलेशन है उस काल्कुलेशन के तुरु हाला कि मार्जिनल रिलीफ का ऑबजेक्टेव क्या है Marginal Relief का सीधा सीधा एक ही objective है उसके अलावा Marginal Relief का कोई objective नहीं है सर्थ क्या है Marginal Relief का objective Marginal Relief का साहब सर्थ एक objective है कि जो मेरा increase in tax है increase in tax या तो वो equal हो या कम हो increase in income के अब बात समझना जड़ा दोस्त ये situation वो नहीं आने देना चाहता कि मेरा tax में increasement ज़्यादा है बजाए इसके कि मेरे income में increment ज़्यादा है मतलब मुझे tax जाता देना पड़ रहे तो जो Marginal Relief है उसका एक ही objective है क्या objective है ये फुल्फिल करनेगा कि जो मेरा increase in tax है वो मेरा या तो equal रहे या कम हो increase in income से जितना मैंने पैसा कमाया कम से कम उससे कम मुझे tax देना पड़े या उतना ही tax देना पड़े उससे ज़्यादा tax ना देना पड़े ये situation ना आए कभी लिए इसी लिए concept आया marginal relief का ये सुर्ण रो हाँ जी ठीक है सर समझे जी सर समझे हैं चल आजओ फटावट एक example के थूरू मैं आपको ये पूरी कहनी जो मैंने अभी तक आपको सुनाई है वो पूरी की पूरी कहनी मैं आपको एक example के थूरू समझाऊँगा ठीक है हम एक example के थूरू समझेंगे फटाफट नोटबुक निकालो आज की date डालो कि क्या वो बात अब मैं आपको दो income दे रहा हूँ क्रिश्चन है आपका दो income में क्या क्रिश्चन है एक है आपकी income पचास लाख रुपे की एक है आपकी income पचास लाख पचास अजार रुपे की एक छोटा साइक्टम एकजामपल है अब आप इसपर tax calculate कीजिए नॉर्मल तरीके से नॉर्मल collaborate income tax में एजंशन्स होती है अगर आपको कुछ ना बोला जाए तो एससी क्या है रेजिडेंट है कुछ ना बोला जाए तो एससी की उम्र क्या है एज क्या है तर बिलो 60 ठीक है आप उस हिसाब से 50 लाख पर सबसे पहले tax calculate कीजिए shortcut आप लोगों को आता है कि नहीं आता है I don't know मैं आपको एक बार shortcut बता देता हूँ अगर आपकी income 10 लाख रुपे तक की income पर अगर 2.5 लाख का slab है तो tax आएगा आपका 1,12,500 3 लाख का slab है तो tax आएगा 1,10,000 और अगर 5 लाख तक का slab है तो आपका tax आएगा 1 लाख रुपे यह सुरना 10 लाख अप टू 10 लाख अप टू 10 lakh की income पर आपका अगर 5 lakh का slab rate है 3 lakh का slab rate है 5 lakh का slab rate है तो आपकी tax यह amount आएगी बाकी balancing figure पर आप निकाल सकते हो अब फटा फट जल्दी से बता दो 50 lakh 50 lakh पर अगर मुझे निकालना है तो अधाई लाक वाले स्लैब में सर्क 10 lakh रुपे तक हो गया 1,12,500 और 40 lakh पर कितना हो गया जी 40 lakh का हो गया सर 30 परसेंट प्लस 1,12,500 यह आगया 13,12,500 टेक्स अमाउंट चलो जो टेक्स अमाउंट आगया मेरा यह आगया 13,12,500 यह सर नो 13,12,500 हाँ सब इसमें आप एड कर दो HEC इंकम टेक्स क्या कहता है इंकम टेक्स कहता है कि जब सारे काम हो जाएं जब सारे काम हो जाएं इंडिदक्शन, विदक्शन, एक्जिम्शन, खर्चे क्या बोलते हैं टेक्स निकल जाए तो सबसे लास्ट में आपको क्या करना है HEC एड कर देना है 13,12,500 का 4% कल्कुलेट करो 4% आगया 52,500 52,500 नेट टेक्स लाइबिल्टी कितनी आई नेट टेक्स लाइबिल्टी आई 13,65,000 13,65,000 टोटल टेक्स लाइबिल्टी आई मेरी 13,65,000 अब इधर वाले पर आओ इधर वाले पर टेक्स कितना हो गया सर इधर वाले पर टेक्स हो गया 40,50,000 40,50,000 का 30% प्लस 1,12,500 यह होगा 13,27,500 यह होगा टेक्स अमाउंट सिर्ट टेक्स अमाउंट इस लाइबिल्ट पर आपका यह टेक्स निकल कर आएगा इसमें जो आप add करोगे इसमें जो आप add करोगे वो करोगे सरचार्ज add करोगे add the rate 10% हाँ सर 1,32,750 इस figure का 10% हमने ये add कर दिया इसमें सरचार्ज सरचार्ज add कर दिया तो क्या आया जी जल्दी मुझे बताओ क्या आया सर इसमें आ गया आपका 10% add कर दिया 14,60,250 14,60,250 14,60,250 total tax liability प्लस कर दियुँ हाँ इसमें HEC 4% HEC इसका 4% आया सर 58410 15,18,000 हाँ ये वाला answer अभी तक सब का आया की नहीं आया ये वाला answer अभी तक सब का आया की नहीं आया सर आ गया अब मुझे बताओ एक बाद बताओ अब क्या कहोगे आपने आपने क्या कमाया सर मैंने 50 LA कमाए तो मैंने टेक्स दिया 13,65,000 रुपे सर अगर मैंने 50,rosoft, 55,000 रुपे कमाए 50,000,50,000 तो मैंने टेक्स दिया 15,18,660 अब इसमें से माइनस करो अब इसमें इन दौनों फिगरों को माइनस करो 15,00, ज़याम से देखना जी 15,18,660 में से अगर मैं माइनस कर दू 13,65,000 तो आपने कितना कमाया 15,18,660 माइनस 13,65,000 तो फिगर आगी 1,53,660 आपने कमाया कितना 50,000 रुपे क्या ये वही situation होगी increase in tax increase in income क्या आपको नहीं लगता ये गलत हो रहा है आपने कमाया सिर्फ अगर आप 50,000,000 रुपे कमाते if you will earn 50,000 then you have to pay tax 13,65,000 now you earn 50,50,000 and then you have to pay tax 15,18,660 that means आपका जो दोनों का difference है दोनों का जो difference है इसका और इसका वो कितना निगल के आया 1,53,660 जबकि आपने कमाया कितना था 50,000 तो ये कहीं न कहीं आपके साथ अन्याय हुआ है गलत हुआ है हाँ सर गलत हुआ है तो इस गलती को ठीक करने के लिए concept आया marginal relief का उन्होंने कहाँ ठीक है अब कोई बात नहीं अब हमसे गलती हो गई है तो क्या करें हम आपको देंगे marginal relief marginal relief होती क्या है marginal relief is equal to increase in tax में से आप माइनस करेंगे increase in income increase in income increase in tax में से आप माइनस करेंगे increase in income जो भी आपका अंसर आएगा answer should always be positive positive सर अगर negative आया तो negative कैसे आ सकता increase in tax माणलो आपका 50 रुपे और increase in income है माणलो आपका 100 रुपे तो आपका कितना आ गया negative 50 अगर negative आया तो फिर तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं आपकी income 100 रुपे कमाई आपको tax 50 रुपे देना पड़ा है वो कहता ठीक है में 100 रुपे तक भी देता तो کوई दिक्कत नहीं थी अब मर 네, 1,500 रुपे लिए जा रहे हैं तो पर दिक्कत होती है तो इनक्रीज ins sum अगर डेड़ सो हुआ है और इंक्रीज इंकम सिर्फ सो रुपे हुआ है तो पचास रुपे मेरे को दिक्कत हो रही है तो यह आपको marginal relief दिया जाएगा अब इस question की अगर मैं बात करूँ अगर मैं इस question की अगर मैं बात करूँ तो कितना आएगा मुझे बताओ इस question में अगर हम बात करें फटाफट बताओ sir 153660 marginal relief आ जाएगा totally wrong marginal relief जब भी आप निकालेंगे जब भी आप लिख लोए बात कहीं भी जब भी whenever I will calculate marginal relief मैं marginal relief calculate करूँगा तो हमेशा HEC को exclude करके करूँगा then we will या we shall या I shall या I will exclude the health and education test at the rate 4% मैं उसको कभी भी marginal relief में नहीं लेकर आता मैंने एक बात कहीं है पूरे income tax में पूरे income tax में हर provision लगाने के बाद ही आप HEC add कर सकते हैं हर provision लगाने के बात that means marginal relief देने के बाद ही आप HEC add करेंगे तो आजाओ फड़ाफट अब before का लेलो figure ये वाली figure लेलो ये वाली figure लेलो ठीक है आप इनको minus करेंगे तो जाकर आपका निकलेगा marginal relief कोई figure नहीं लेनी है ठीक है सर तो योगा सर 14,60,250 marginal relief is equal to 14,00,000 हां जी 14,00,000 text में इंक्रीमेंट कितना हुआ 14,60,250 14,60,250 minus 13,12,500 13,12,500 ये हो गया 13,12,500 minus 14,60,250 14,50,000 14,07,750 अभी हम marginal relief नहीं निकाल रहे है अभी हम marginal relief नहीं निकाल रहे हैं increase in tax 14,07,750 जबकि increase in income कितना है increase in income कितना है saak increase in income saak only 50,000 इसमेंस करवा दूँगा मैं 50,000 मेरी जो मार्जिनल रिलीफ निकल कर आई मार्जिनल रिलीफ निकल कर आई 97750 सर अभी समझ नहीं आया दुबारा समझाओंगा जिसने उतारना है पहले उतार लो जिसको भी उदार रहे हैं फिर आपट उदार लो फिर उसके बाद में आपको दुबारा समझाता हूँ एक दम डीप डाउन आराम से विद्धाउट एन इश्यू उतार लियां जी सकता है marginal relief हमने क्या किया हमने calculate की marginal relief marginal relief एक्चल में क्या है marginal relief का concept तब लगदा है कि जब भी जब भी slightly change होगा मेरी income में कहां से जब जब मेरा जब जब मेरा लिख लो इस बात को जब जब मेरा income change होगी या फिर कहूं जब जब मेरा सरचार्ज का rate change होगा या जब लगेगा सरचार्ज फॉस्स ताइंड तब तब marginal relief का concept आएगा सर नहीं समझे आओ मैं तुम्हें बताता हूँ 50 लाग पर सरचार लगता है शुरू होता है 50 लाग से उपर वाली income पर हाँ सर फिर उसके बाद 1 क्रोड 2 क्रोड 5 क्रोड तो जब भी ये figure आएंगी तब तब marginal relief का concept आएगा सर पता कैसे चलेगा margin relief calculate करनी है क्या कोई hard and possible है कि ये figure पता हो तब आपको margin relief calculate करनी है otherwise margin relief calculate नहीं करनी ऐसा कोई भी थमरूल नहीं है मैं आपको बता दूँगा एक बार last में कि आप किस case में margin relief check कर सकते है otherwise figure to figure data new data defer करती ही है क्यों क्योंकि tax rate change होते है casual income में 30% tax rate लगता है slab rate normal income पर लगता है special income पर flat rate लगते है तो हमेशा company पर 30% tax rate लगता है उस पर अलग सर्चार्ज होते है individual पर अलग होते है तो यहां कोई fix limit नहीं है criteria नहीं है कि आपको इस question में margin relief check करनी ही है बट मैं कर रख लिया idea आपको दे दूँगा कि यहां पर आप margin relief जरूर जरूर चेक कर लेना चलो जी हमने क्या किया हमने 50 लाग की income पर tax निकाला SEC add करते हुए जबकि margin relief का कोई भी concept होगा मुझे SEC बिलकुल last में एक बार लेना है ठीक है net tax liability पर दूसरा मैंने जितनी भी मेरी income थी सर आपने 50 लाग पर क्यों निकाला मैंने assume किया कि आपकी 50 लाग income है सेकेंड केस में आपकी income है 50,50,000 मैंने दिखाना था कि आपने मत्र 50,000 एक्स्रा कमाए उसकी वजह से आपको extra 1,53,663 tax देना पड़ रहा है लेकिन फिर concept जनम हुआ marginal relief का marginal relief क्या कहता है जितना भी आपका increment in tax increase in tax हुआ हो increase in tax कैसे आप हमेशा वो फिगर लेंगे tax वाली आप HEC को exclude करके comparison करेंगे HEC को exclude करके comparison करेंगे ठीक है कि आप कितना increment in tax हुआ है तो 13,12,500 14,60,250 जब आप इनको minus करेंगे तो आपको पता चला जब आप इन दोनों फिगरों को minus करेंगे तो आपको पता चला increase in tax 1,47,750 हुआ है जबकि मैंने कमाई भी income कीतनी है सिर्थ 1,50,000 तो उन्होंने कार ठीक है कोई बात नहीं अब यह जो margin relief है आप दे दो हम इतना आपका tax reduce कर देते हैं कितना इतना tax 14,60,250 tax कितना आया हां जी tax कितना आया सर टेक्स आया 14,60,250 यह रहा 50,50,000 पर 14,60,250 अब मैं इस में से marginal relief माइनस कर दूँगा इस में से मैं माइनस करूँगा क्या marginal relief कितना मिला था सर 97,750 97,750 माइनस करने के बाद figure जो भी आएगी वो before says आएगी 14,60,250 माइनस 97,750 यह आगया 1,36,250 माइनस कर दूँगा यह पिर कहूँ add कर दूँगा health and education says add the rate 4% इसका 4% आया निकल के मेरा 54,500 टोटल आया मेरा आपका टोटल टेक्स लाइबिलिटी आपको जो पे करना है जब कि बिना marginal relief के यह after marginal relief आपको 14,70,000 पे करना है जब कि नहीं तो आपको पे करना पड़ता 15,18,660 क्या यह बात समझ में आई की नहीं आई बोलो यह बात समझ में आई की नहीं आई सर आगई आगई चलो एक मिट उदारो सबसे पहले फिर उसके बाद मैं आपको यह बात समझाता हूँ उदारो फटा फटा कॉंसेप्ट अभी खतम नहीं हुआ है थोड़ी सी क्लास हाट जाएगी I know बट आपके टोटल इंकम के किस्टन बहुत आसानी से निकल जाएगी है दोस्त मैं इसलिए आपकी यह महिनत करवार हूँ ताकि आपको टोटल इंकम के किस्टन समय दिक्कत न आए उतार लिया जी सर चलो फटा फटा जाओ हाँ जी हाँ जी आज हमने देखा सर्चार्ट सर्चार्ज हमने देखा इंक्रीज इन टेक्स अगर इंक्रीज इन इंकम से ज़्यादा है तो दिक्कत वाली बात है दिक्कत वाली बात होगी आप tax जादा ले रहे हो जबकि मेरी उतना increase in income नहीं बढ़ा रहे हो इतनी income नहीं बढ़ी मेरी उतना आप tax बढ़ा रहे हो मेरे उपद जो की सरासर गलत है इसलिए उन्होंने कहा हम एक concept लेकर आते हैं marginal relief का marginal relief का जो main objective होगा वो यही होगा जो increase in tax है वो आपका या तो कम रहे या equal रहे increase in income के कभी भी वो उससे जादा ना रहे तो practically हमने एक example देखा अगर आप 50 lakh कमाते हैं और 50 lakh 50,000 मैंने क्या गोला marginal relief आप कब-कब चेक करेंगे 50 lakh 1CR पर 2CR पर 5CR पर क्यों क्योंकि 50 lakh पर marginal relief लगना शुरू हुआ अबव 50 lakh पर और 1CR पर rate चेंज हुआ 2CR पर rate चेंज हुआ 5CR पर rate चेंज हुआ तो इन्ही जगह पर आप क्या चेक करेंगे marginal relief की मेरे 50 lakh पर नहीं लगता था क्या सरचार लेकिन यहां पर लगने लग गया 50,000 एक्स्रा कमाती तो मुझे margin relief check करना पड़ेगा दोस्त एक क्रोड पांच लाग एक क्रोड पर मेरा कितना सर्चार लगता था सर 10% एक क्रोड पांच लाग पर कितना लगेगा सर 15% rate चेंज हो गया तो मुझे वहां पर भी marginal relief देखना पड़ेगा 2CR पर 25% वालत है और 5CR के अ क्या हर कुष्चन में चेक करते ने पागलों की तरह नहीं मैं बताओंगा कहां पर आपको margin relief check करनी है अब किसी समझदार बच्चे ने कहा कि सर एक काम करो सर अब मुझे बताओ पहले मैं 50 लाग पमाई था तो मुझे tax देना पड़ता 13,65,000 हाँ सर बिफोर बिफोर marginal relief 13,65,000 मुझे tax देना पड़ता 50 लाग पर 50,50,000 पर after marginal relief मुझे tax कितना देना पड़ रहा है सर 14,17,000 सर 14,17,000 अगेन दिक कता भी सर कैसे अभी देखो माइनस करो इसमेजे 13,65,000 52,000 सर देखो मैंने कमाई कितने सर मैं 50 लाग की income कमाया था पहले before marginal relief मतलब marginal relief मैं तो concept ही नहीं है marginal relief तो आएगा ही नहीं इस वाले case में सर चार्ज नहीं है हाँ सर तो मुझे tax देना पड़ता 13,65,000 ठीक है सर मैंने 50,000,50,000 रुपे कमाएं आप मेरे से पहले tax मांग रहे थे कितना आप मेरे से पहले tax मांग रहे थे 15,18,663 ठीक है सरकार बोली कोई बात नहीं हम तो मैं margin relief दे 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 थे उसके बाद आपने मुझे tax मांगा 14,17,000 14,17,000 सर मैं दोनों को अगर माइनस करवाऊं compare करवाऊं 50,000,000 पर tax दे रहा था 13,65,000 50,000 50,000 पर after margin relief आपके कहने पर मैंने margin relief लेने के बाद मुझे tax देना पड़ा 14,70,000 मैंने कितना tax टेक्स दे दिया 52,000 और मैंने कमाया कितना मैंने कमाया सिर्फ और सिर्फ 50,000 रुपे तो सर आपकी तो वो बात गलत हो गई कि margin relief दे दें के बाद increase in tax जादा नहीं होगा increase in income से सर hence proved कि आपका increase in tax जादा है अभी भी increase in income से increase in tax कितना हुआ सर increase in tax what 52,000 जादा है मेरा increase in income से मैंने कितनी extra income गमायी थी सर सिर्फ 50,000 रुपे तो सर यह तो अभी भी गलत है margin relief देने के बाद बात कर रहा हूं मैं तो आप पहले बात कर रहे थे margin relief देने से पहले वो तो सरासर गलत था 15,18,660 पे करवा रहे थे जबकि मुझे actual में 13,65,000 पे करना था आप बोले margin relief ले ले तेरी दिक्कट ठीक हो जाएगी तिरे को जादा से जादा tax उतना ही देना पड़ेगा जितना तुने कमाया होगा लेकिन आपने मुझे गलत प्रूव कर दिया सर आपने margin relief देने के बाद margin relief देने के बाद मुझे tax बनाया 14,17,000 मैंने का चल अब compare करके बता चल अब compare कर मेरा मन अभी भरा नहीं है बोला ठीक है अब compare कर पहले देना पड़ता 13,65,000 आ जी 13,65,000 आतर nut shell में अब कितना देना पड़ेगा सर अब देना पड़ेगा 14,17,000 दोनों को minus किया तो minus 52,000 जब अबी भी क्यों आया क्या हमने question गलत कर दिया या सरकार की इस policy में ही दिकत है फटा फट बताओ मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है हाँ वई मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है मुझे पूरी उमेद है कि आप लोग को बहुत मजा आ रहा हूँ सर ये हुआ किसलिए मैं आपको बता दूँ ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए हुआ है क्योंकि जो सैस है ना सै उसने अपनी इच्छा जाहर की कि मैं बीच में नागिन की तरह बैठूँगा और इस पूरे concept को खराब कर दूँगा सर मतलब ये आपने margin relief दी कैसे सर मार्जन रिलीफ अबने दी बिना सैस के चेक करो चेक करो increase in tax increase in income बिना सैस के लेकर आया हुआ आपर आज अब लेकिन ये दो हजार रुपे आया कहा से आपको नहीं लगता है ये दो हजार रुपे 50,000 का 50,000 का 4% ही ये दो हजार रुपे है ये कभी दूर नहीं हो सकती दोस्त ये कभी कभी दूर नहीं हो सकती ये सिर्फ HEC की गड़बड के कारण हुआ है margin relief का concept सही चल रहा था बट आपने क्या किया आपने HEC लगाया जब आपने पहले HEC लगाया वो किस पर लगाया relief लेने के बार 4% का यहां पर और यह देखो यहां पर HEC 13,65,000 13,65,000 यहां पर HEC इसको मतलब जद तक इसकी इसको मैं चुपा दू अगर मैं picture से इसको चुपा दू और मैं picture से आई नहीं रहा है अगर मैं picture से इसको चुपा दू और picture से इसको चुपा दू मेरा अंसर एकदम perfect है लेकिन जैसे ही मैं दुबारा से इन दोनों को picture में लेकर आया जैसे ही मैंने margin release देने के बाद यह सैस लगाया यहां पर 4% इसी की वज़े से इसी में वो परकाया calculation में और जब आप तुकडो में तोड़ कर देखोगे ना तो 50,000 का 4% वही 2000 रुपे आपसे extra लिए जा रही है तो सर क्या इससे दिक्कट ठीक नहीं हो सकती तो सर यह क्या दिक्कट ठीक नहीं हो सकती नहीं दोस्ति यह दिक्कट नहीं ठीक हो सकती क्योंकि यह income tax में provision है कानून यह कहता है कि आप सबसे last में SEC लगाएंगे जब आप सबसे last में SEC लगा रहे हैं margin relief देने के बाद थी तो फिर यह दिक्कत कैसे ठीक हो सकती यह minor सी dispute रहेगा पहले आपका कितना difference था difference in tax पहले तो आपको 153660 अब तो सिर्फ आपको 2000 रुपे एक्सा देने पड़े सरकार कहती इतना चलेगा इतना हम भी कुछ नहीं कर से एक्जाम परपस के लिए ignore यह वाला पॉइंट बिलकुल इग्नौर आपको एक्जाम तक अब कोई बच्चा मुझे बताए ठीक है आपने समझाया मैंने समझ लिया आप्टर चार्ड़ेड अकॉंटेंट मैं गुत थेंगे आप अगया आपको पतारना चेकर को मार्यके देने के बाद भी कुछ गड़बड रह जाती है आप आप जित कर लोगे नहीं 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 रहती नहीं रहती बोमझे पताे 파टराटory इस सबसे सी run we देने के बाद तो एच्छी सी लगाए तो डिफ्रेंस आए गई है सिंपल एस बात समझ आई कि नहीं है इसाफ हाँ जी बात समझ आई हाँ सर समझ आगई चलो फटा फट अब मुझे एक बार मैं आपको फोर्मेट समझा देता हूं मारजनल डिलीव का फिर उसके बाद हम दे इसको फोर्मेट चो फोर्मेट पूर मारजनल डिलीव स्टेटमेंट अब कैसे एक्जाम में इसको सॉल्व करेंगे आप सबसे पहले टेक्स प्लस सरचारज लेंगे टेक्स प्लस सरचारज लेंगे जो आपने एक्च्छल में अर्न किया है उसमें से आप माइनस करवाएंगे मारजनल डिलीव ये आपको वर्किंग नॉट में निकालना है जो भी बचेगा उसमें आप add करवा देंगे क्या health and education says at the rate 4% करवाने के बाद जो भी figure आएगी वो आएगी आपकी net tax liability और sir ये मेरा working note कैसे बनेगा marginal relief का calculation of marginal relief calculation of marginal relief tax before says tax before says on actual income उसमें से आप minus करवा देंगे tax before says on increase point increase point का मतलब या तो 50 lakh या 1 CR या 2 CR या 5 CR तो आप सबसे पहले tax before sex दोनों में tax before says test before says दोनों के दोनों में आपको set से पहले का tax लेना और actual income जितनी भी आपके एक्ट्वल है आप उस पर tax निकालो before says उसके बाद tax आप निकालो before says on increase point मतलब 50 lakh 1 CR 2 CR 5 CR increase point का मतलब है 50 lakh 1 CR 2 CR 5 CR minus करवा दो आपका क्या निकल कर आएगा increase in tax minus करवा दो आपका क्या निकल कर आया यह निकल कर आया आपका increase in tax और इस में से अगर मैं minus करवा दोगा क्या increase in income तो आपकी जो figure है वो आएगी positive यह आया आपका marginal relief marginal relief कभी भी marginal relief negative नहीं आना चाहिए अगर वो नेगेटिव आया तो फिर कोई दिक्कत नहीं है वही आपका tax कम change हुआ था income ज्यादा चेंज हुई थी तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है फटा-फट उदारो अब question practice करेंगे सर्फ question practice concept मैंने आपको समझा दिया है करेंगे सर्फ ढ़ाया है कि हमारा कैम्रा focus से हटा रहा हैं समझ आया कि नहीं समझ आया मैं एक किश्चन लूँगा आप आपको एकदम सारे पॉइंट क्लियर हो जाएंगे अभी तक के अगर सिल किसी को भी थोड़ी सी भी दिक्कत है एद सच कोई दिक्कत आपकी आनी नहीं चाहिए मिस पूजा मिस पूजा मिस पूजा रेजिदेंट शल स्टेटस है इसका मिस पूजा रेजिदेंट इन इंडिया केस A, B, C केस A में टोटल इंकम 51,50,000 केस टू में एजड 82 इंडियर्स टोटल इंकम है आपकी 52,50,000 एंड थर्ड केस में टोटल इंकम है आपकी 1,00,000,000 सॉल्व करो तीनों के तीनों खुद से फिर मैं सॉल्व कर वाँगा फर्स्ट यूवल ट्राएं इस बैच का में मकसद ही है तुमारे हाथ खोलना पहले कॉंसर्ट समझाएंगे उसके बार तुमारे हाथ खोलेंगे तो हाथ खोलते ही दिमाग अपने आप खुल जाएगा और दिमाग खुल गया तो एक्जाम में वो कुछ भी पूछ ले आपका बेस्ट्रॉंग रहे तो फिर दोस्त वो कुछ भी पूछे आप खोड़ कर आओगे एक्जाम पड़ापट सॉल्व करो एक एक करके टोटल इंकम फिफ्टी वन लैक फिफ्टी थाउजड कुछ नहीं करना चुप चाप इन फिगर्स को इन फॉर्मेट के इसाब से सॉल्व करते जाओ टोटल इंकम फिफ्टी व उसके बाद आप मार्जन रिलीव क्यल्कुलेट करेंगे जो आप वरकिंग नोट से निकालेंगे वरकिंग नोट पर आजो calculation of marginally अब आप क्या करेंगे tax before assessed on actual income मतलब जो ये वाली figure है आपकी जो ये वाली figure है ये ही वाली figure आप लिखेंगे एक ही figure है ये वाली same उसके बाद tax before assessed on increase point 50,001CR, 2CR आपको देखना है कौन सा है फर्स एक्जामपल में 50,002,002,001CR अब आप माइनस करवादो आपको पता चल जाएगा increase in tax कितना है increase in income आपके पास है मार्जन रिलीफ आए उसको चुप चाप यहां पर रख देना SS add करा देना net tax liability आ जाएगी आपको प्टाफट बहुत चुन्न सा घिष्चन है बहुत चुन्न सा ते आपको आपको पर सेकंद लाग। आपका सेड़िए पुटल एंकम 52,50,000 इस्ट प्लाइबरेट चेंज हो जाएगा यह बात याद रखना एन थर्ड वन टोटल इंकम वन सी यार्ट तू लाग सॉल्व और यॉर्सल्फ आप अपने आप सॉल्व करें आपको पता चलेगा आपके दिमाग के चक्षुक लेगे पहला पॉइंट आपका हो जाना चाहिए अभी तक दूसरे में आप दूसरे में इंडल्ज होने चाहिए फिर उसके बाद मैं करवाँगा आपको फटा फट करो because you have to write in exam not me मेरे exam हो चुके है मैं पास्पोर चुका मैं चार्टर अगाउंटर बन चुका सेकेंड आपका हो जाना चाहिए अभी तक थर्ड पर आप ट्राइ कर रहे होंगे मेरे इसाब से फटाफ़ ट्राइ कीजिए मजा आ रहा है की नहीं आ रहाए दोस्त मैंने एक एक concept ये बहुत डिटेल में पढ़ा आया है रुक रुक के पढ़ा आया है भागने के तू मैंने कोशिश ही नहीं की कोशिशे ही काम्याब होती है मास्टर जी ओके ओके डियर तेरा नेरा चलो जी अब होपसो आपने कर लिया हो अंस्वर्स मैं टॉल कर रहा हूँ फटा फट देख लो जिस बच्चे ने नहीं किया या समझ नहीं आ या गलत है टोटल इंकम कितनी आपकी सर टोटल इंकम है मेरी 51 51 लाक 50,000 ठीक है मेरे हिजाब से आप टैक्स निकालोगे सबसे पहले आप उसमें सरचार्ज एड कर दोगे जो भी फिगर निकल के आएगी आप उसमें से मार्जिनल रिलीफ निकालोगे आप नोट्स के थुरू निकालोगे जो भी फिगर आएगी आप उसमें क्या कर दोगे एल्थ एन एजुकेशन सेस एड दरेट 4% एड जो भी नीचे निकल कर आया आपका फिगर वो आई आपकी नेट टैक्स लाइबिनिटी फिगर पुट करना शुरू करो 15,50,000 15,50,000 नॉर्मल तरीके से टैक्स निकालो बिना किसी उसके क्या बोलते हैं मार्जन रिलीफ के 15,50,000 15,50,000 माइनस कर देंगे इसमें से 10 लाइफ रुपे माइनस कर देंगे इसमें से 10 लाइफ रुपे इसमें से माइनस किया 14,150,000 41,50,000 इसमें से आया 41,50,000 इसमें से आया 41,50,000 41,50,000 का 30% सर 30% आया इसका 12,45,000 इसमें एड कर दो 1,12,500 13,57,500 13,00 15,57,500 यह कैसे आया किसी बच्चे को बता है मैंने 10 लाइफ तक अप्टू 10,001,12,500 जो शोटकट बताया था वो किया प्लस उसमें 41,50,000 का 30% दिया क्योंकि अब आउट 10,001,30% का टेक्स रेट है वो एड कर दिया टेक्निकल की आ गया इस पर सर्चार्ज कितने परसेंट पर लगेगा सर्चार्ज लगेगा सर्चार्ज लगेगा 10% पर 1,35,750 किसी बच्चे को नहीं पता चुक्चा पीछे की 1,0 हटा दिया करो उतना ही इसका 10% होता है चलो जी माइनस कर देंगे इसमें से 10% या एड कर देंगे सर्ची एड कर देंगे 1,35,750 1,35,57,000 मैं तरी देर से कह रहा हूँ 1,35,000 आप लोग मुझे बता क्यों नहीं रहो सर्चार्ज ये 13,57,500 है प्लस कर दो इसमें 10% तो यह आ गया 13,57 13,57,000 आज हमारा कैल्सी खराब हो गया प्लस कर दो इसमें 10% 14,93,000 14,93,000 250 14,93,250 आ जी आया की नहीं आया सर आ गया अब इसमें से मार्जन रिलीफ माइनस करना है मार्जन रिलीफ के लिए जाऊंगा वर्किंग नोट पर वर्किंग नोट पर जाऊंगा और मार्जन रिलीफ कैल्कुलेट करूँगा टैक्स और नॉर्मल इंकम टैक्स और नॉर्मल इंकम सबसे पहले जो फिगर यहां लिखी है वो चुप चाप उदर जाके लिखने का 14,93,000 क्योंकि आदा काम आपने ओल्रेडी कर दिया है मार्जन रिलीफ निकालते हुए ठीक है सर अब क्या गरोगे टैक्स ओन 50,00,000 50,00,000 पर जब मैं टैक्स निकालने गया तो कितना आया 13,00,000 किसले क्षिच्छन में कितना आया था 13,12,500 13,12,500 माइनस कर दो माइनस कर दो यह आ गया सर माइनस 13,12,500 1,80,750 1,80,750 यह क्या है मेरा सर यह increase in tax है मैं 50 कितनी फिकरती समें 51,50,000 tax on 51,50,000 अगर मैं tax on 51,50,000 before says before says says से पहले कितना tax देता पचास लाग पर कितना देता इतना देता तो increase in tax कितना हुआ मेरी income कितने से बड़ी सर 1,50,000 यहां पर 50 है यहां पर 51,50,000 तो 1,50,000 से मेरी income बढ़ गई increase in income कितना है increase in income beyond 50,000 कितना है जी सर 1,50,000 माइनस कर दो figure क्या नहीं चाहिए always positive अगर negative आई तो फिर कोई दिक्कत है ही नहीं yes और no yes और no आज कर अब यह आपका margin relief हो गया 30,007,50 चुप चब माइनस कर बादो 30,007,50 14,0093,002,50 माइनस 30,007,50 यह आगा 14,006,002,500 14,006,002,500 का 4% 58,500 51,001,000 यह आगए आपकी net tax liability हाजी यह आगे आपकी net tax liability कोई दिक्कत किसी बच्चे को किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं सर कोई दिक्कत नहीं है समझ आया कि नहीं आया कि करना कुछ भी नहीं है जो भी आपने पैसा कमाया है सबसे पहले आप उस पर टेक्स निकाल दो तोटल इंकम 51,50,000 आपने टेक्स निकाल लिया इस पर 50,000,001,50,000 अल्रेडी निकाल दिया था यही फिगर आप नीचे जाके पुट कर दोगे अब टेक्स ऑन इंक्रीज़ पोंट increased point 50 lakh 1CR 2CR 5CR उस पर tax निकाला देखा भाई मैं इस पर tax कितना देता 50 पर tax कितना दुगा मैंने increase in tax हो गया मेरा 180,750 जबकि increase in income beyond 50 lakh increase in income 50 lakh से ज़्यादा income देड़ लाग कम आई थी 1.5 lakh 1.50 lakh answer 1.50 lakh minus कर दिया तो मेरा आ गया 30,750 मैंने working note में जाके चुप चाप इस figure को put किया आ गय जो income tax कहता है last में सबसे last में कर दो है अब आपको इतना tax देना पड़ेगा 15 lakh 21,000 इससे अगले वाला मज़ेदार है इससे अगले वाला point बहुत से बच्चों को पता चल गया होगा उसमें बहुत से बच्चों को पता चला होगा सर क्या पता चला होगा आओ देखते हैं सेकंड पॉइंट सेकंड नंबर पर या फिर बी बी नंबर में क्या है सर एज एटी टू टोटल इंकम 52,500 फाइटी टू इयर्स 52,500 यही है यही फिगर है हाँ सर अब मुझे बताओ इसलाबरेट कितना लगेगा सलाबरेट कितना लगेगा सर अब्यूसली बाद इसलाबरेट पांच लाख रुपेगा लगेगा सलाबरेट कितना लगेगा सर पांच लाख रुपे का क्योंकि एज कितनी है 82 अब 2.5 लेक धाई लाख का वाला सलाब नहीं लगा देना एज 82 है तो मैं सलाबरेट लगा हूँँगा पांच लाख का अब कैलकुलेशन करूँ शॉर्टकट में मैंने बताया था अगर पांच लाख का सलेब है तो आपको अप्टू 10 लेक टक टेक्स कितना देना है वन लाख रुपेगा पांच लाख टक निल पांच लाख से ऊपर 20 पर्सेंट 5 लाग का 20 परेंस रुपेंट एक लाख रुपे ब्याइअट एक लाख रुपेंट पर्सेंट लेक और इस होगया मीनन 신क्रावबці को ळी होग एके तुलाख 13,75,000 13,75,000 हाजी ठीक है ठीक है सर प्लस कर दूँगा सर्चार्ज क्योंकि मेरा 50,00,000 से उपर है सर्चार्ज एड़ कर दूँगा 10% X पहले आप नॉर्मल इंकम पर जो आपको दिया है जो सरकार कह रहे है पहले उस पर निकाल लो एक बार 10% यह आगया 15,12,500 इसका 10% हो गया 13,75,000 इसको टोटल किया तो यह आगया 15,12,500 चेक करो 15,12,500 आसर इस में से मैं माइनस करूँगा क्या मैं माइनस क्या करूँगा जल्दी बोलो जल्दी बोलो सर मार्जनल रिलीफ वो आएगी कहां से और वर्किंग नौट से जो भी फिगर आएगी उसमें एड कर दूँग जो भी फिगर आएगी वो मेरी नेट टैक्स लाइबिलिटी निकल कर आएगी आजाओ वर्किंग नौट पर फटा फटा आजाओ वर्किंग नौट पर वर्किंग नौट पर सबसे पहले तो मैं यही फिगर लिखता हूं 15,12,500 आसर टैक्स और नॉर्मल इंकम एक्च्वल इंकम भी बोल सकता हूं कितना है जी सर यह है 52.50 लाइग पर यह है सर 15,12,000 15,12,500 माइनस करवा दूँ इसमें से tax on increased point tax on increased point increased point कितना है सर 50 लाइग 50 लाइग से तो comparison करूँगा 50 लाइग तो कोई जर्चाज नहीं था उसी से तो compare करूँगा मैंने धाई लाइग जो एक्स्ट्रा कमाए है 52 लाइग 50 लाइग माइनस करवा 52 लाइग 50,000 माइनस 50 लाइग 2 लाइग 50,000 जो मैंने एक्स्ट्रा आर्ण किये हैं उसकी वज़े से मुझे कितना एक्स्ट्रा टेक्स देना पड़ रहा है इसलिए इंक्रीजड पोईंट वाला माइनस करेगे इसका कितना ढता था 13,000,000 के 13,000,000 ऩव दॉबल फईनड ऐस या था 30,000,000 वाले पर चेक कर लो आपने तो रट लिया होगा जल्दी बो ज्ल्दी बोलो जल्दी बोलो सर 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 सरhar है यह रहा, यह रहा, सर यह रहा, 13,12,500, सर 50,000 तक हमने रटर लिया था, सर, सर हमने रटर लिया था, आजो, 13,12,500, 13,12,500, आपको नहीं लगता आपने गलती कर दी, यह फिगर यहां नहीं लिखी नीच चुगिये थी, सर मतलब, सर confuse कर दिया आपने, ने, इसमें आपने कितना slab लगाया, धाई लाग कि पांच लाग, सर हमने तो पांच लाग लगाया है, पांच लाग लगाया है, सर, यह देखो, सर यह वाले फिगर हमने न, चुग चाप नीचे पुट कर दी, हमने तो पांच लाग वाला slab लगाया, तो tax on incremental point या increased point पर कितना लगाओगे, पांच 1500 नहीं आएगा, 18 lag आएगा, मतलद, अरे blur मत कर भाई camera, क्यों blur कर रहा है, जो यहाँ पर slab लगाओगे, वो यहाँ पर slab लगाओगे, क्यों, क्योंकि आप इन दोनों चीजों को compare कर रहे हो, आप इन दोनों चीजों को compare कर रहे, तो जो अगर मैं किसी दो चीज का, अगर मैं दोस्त मुझे एक बात बता, comparison करने के लिए ओकात भी तो equal होनी चाहिए, कुस्ती लड़ता है, जब पहलवान कुस्ती लड़ता है, क्या तुम्हें लगता है, 60 kg के पहलवान को 90 kg, 90 kg के पहलवान के साथ लड़वा दिया जाता हूँ, नहीं, बट अब्यूस्ती बात है, भ जान रखना, चलो, कोई बात नहीं, गलती यहीं पर कर लो, जितनी गलती अगर नहीं है, क्लास में कर लो, होमवर्क में कर लो, एक्जाम में नहीं गो नीचे, बस, ठीक है, ठीक है सर, चलो जी, माइनस करवाते हैं, 15,12,500, माइनस 13,00, 2,12,500, 2,12,500, hope so, मुझे लगता है, कि आपने इस तरीके से कभी टैक्स नहीं पढ़ा, मुझे लगता है, personally I feel, को सकता है पढ़ाओ, बट, मेरे पार्ट पर मुझे लगता है, नहीं पढ़ा, उगर पढ़ा है, तो वैलन गुड यार, फिर तो कोई दिक्कत वाली बात है, यहीं आपकी बढ़िया रिविजन हो माइनस 50,000, कितना है, सर, 2,50,000, जिसका तुम्हें आइंतजार, यह देखो, 37,500, लेकिन एक चमतकार हो गया, यहां पर, यहां पर एक चमतकार यह हो गया, कि यह फिगर आगई, माइनस में, टैक्स सरकार आपते ले रही है, 2,12,50, 2,12,500, लेकिन आपकी इंकम बढ़ी है, तो है, 2,50,000, ख moris सर, 2,50,000, और यह उसे कम, कोई दिक्कत वाली बात, मतलब 3,00, यह उससे कम, 2,12,500, तक कोई दिक्कत नहीं है, मैंने बताया, अगर आपकी marginal relief negative आजाए, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं ही, लिख लो, marginal relief अगर negative आए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्यों क्यों क्योंकि आपका टैक्स में же इंक्रीमेंट कम हुआ है जो पिर टू इंकम ज्याना समय है आपने क्या भूला दो यही कपड़ें है यही तो लोगे मुझसे तो वह कहेरा मैं तुस्ते एक म॥े नहीं से इंक्रीजमेंट में तो फिर मार्जन रिलीफ कुछ नहीं आएगी मार्जन रिलीफ निल कितना जाएगा 15,12,500 का 15,12,500 का 4% 60,500 60,500 60,500 प्लस करवा दिया 15,73,000 यह आपका आया लास्ट अंस्वर यह मैंने कुशन ऐता करवा दिया जिसमें मार्जन रिलीफ लगेगा हैं क्यों क्यों क्योंकि आपने टैक्स उतना दिया ही नहीं सरकार को जितना आपने कमाया यह सरुन को बोलो जी में में क्यों कि आप अपने कि बोलो जी से बीट में में करावा हैं कि आपने को जीचे इए हैं कि यह सरुन कर दोद्वेभश्टा को यह कि यह सकते दिए धुजड़ा हैं झाल जी चल सकते हैं डाइजेस्ट हो गया डाइजेस्ट हो गया कौनसेप्ट की नहीं होगा भी तक मैंने प्रैक्टिकली समझा दिया कृष्चन के साथ वन जा दिया एक दम दिमाग में चाप ले आप ताकि मार्जन रिलीफ का कोई भी कृष्चन आए तो आप उसको ना छोड़ और लास्ट केस आपका लास्ट केस आपका सी पॉंट आपकी इंकम कितनी है सी वाले सेक्शन में है टोटल इंकम वन क्रोड तू लैक वन क्रोड तू लैक इस पर कोई बच्चा मुझे निकाल कर बजा सकता है क्या मैं डारेक्ट लिखवा दू इसको जल्दी बोलो डारेक्ट लिखवा दू सर यहां पर कैसे होगा एक यह तो करवा ही दो प्लीज डिक्वेस्ट है सर चलो एक्स और एक्चुल इंकमं सबतल कर दो निकालो जी ओन सिर लैक्ट रिट जल्ल निपड़ आपट अवंजियाट्ट लैक न्यूर्मल तरीके से निकालते हैं डाइलाक वाला क्योंकि यहां पर वो वी वाले पॉइंट में एट्टी एट्टी टू इयर्स यहां पर नॉर्मल्स लाबरेट लगेगा तो यह हो गया तीस लाख प्लस एक लाख बारह हजार पांच सो थाटीवन लग त्वल थाउजन फाइफ अंडड़ प्लस प्लस कर देंगे दो लाख का थाटी परसेंट हाजी फटापट फटापट बताओ एक बार फटापट फटापट वन्स लियार वन करोड़ तू लाख टोटल इंकम आपकी हाँ सर तो टोटल इंकम अगर आपकी एक करोड़ दो लाख है तो आप मुझे नब्य लाख नब्य लाख प्लस दो लाख टोटल मिला के 92 लाख का 30 परसेंट प्लस 92 लाख का 30 परसेंट एक लाख 12500 ये हो गया 28 लाख 72500 अब कई बच्चे कहेंगे सर एक बार इसका और बाइफरकेशन बता दो अरे यार एक्चल इंकम कितनी है इसका 90 लाख इसका 92 लाख कर लो 10 लाख 10 लाख पर कितना है शुरुवाती 10 लाख पर रुको तुमें बिल्कुल एकदम नर्सरी नर्सरी क्लास के बच्चे की तरह सुन जाता हूँ दस लाख बाणवे लाख 10 लाख पर आया एक लाख बारा हजार पान सो बाणवे लाख पर आया कितना अब मुझे बाणवे लाख का फिर निकालना पड़ेगा 92 लाख का 30 परसेंट यह आया सर 27,60 इसको एड कर दो आपकी 28,72,500 ही फिगर निकल कर आएगी प्लस करवा देंगे इसमें सरचार्ज 10 परसेंट यह सोर नो जल्दी बोलो सर गलत सर 10 परसेंट कैसे कर सकते हैं आप आप इसमें 15 परसेंट सरचार्ज लगाएंगे अबसे मेरे लान ओल ला एक करोण से ऊपर अभव वं सी आर 15 परसेंट का सरचार्ज लगेगा 50 लेक्स से अभाव बट औप टू अप टू उन परसेंट का सरचार्ज लगता है अभव वंस यार भट आप टू अभट आप टू गलती वालो कि 28,72,500 का 15% निकल कर आया 4,30,875, 4,30,875, अब ये निकल कर आया 33,3,375, ये फिगर निकल के आगई, हाँ सर, अब प्रंपरा के अकोर्डिंग हम इसमें से करवाएंगे margin relief, वो आएगी working notes से, जो भी फिगर आएगी उसमें add करवादेंगे health and education says at the rate 4%, जो भी फिगर आएगी आपकी वो निकल कर आएगी total tax liability, हाँ जी, margin relief का working note बना लेते हैं, margin relief, one number tax तो यहीं से आगया, मैं छोड़ा से इस बार जल्द बाजी कर रहा हूँ, क्योंकि अब आपका हाथ जम चुका होगा, 33,30,330,3375, नमबर 2, कौन सा लेंगे, सर, 1CR, वन सी आर सा, वन सी आर, चलो चलो जल्दी करो, जल्दी करो, पटा पट, वन सी आर पर कितना आएगा, सर, वन सी आर पर अगर मैं बात करूँ, यह आ गया सर, अगर, अगर, आज थर्टी रैक, 93,750, पर यह कैसे आया, इसमें जो सर्चार्ज लगा है ना, इसमें सर्चार्ज लगा है 15 परसेंट, और इसमें सर्चार्ज लगा है 10 परसेंट, मैंने क्या बोला था marginal relief जब आएगा जब आप first time सर्चार्ज लगाओ या आपके सर्चार्ज का rate change हो then you will calculate marginal relief यहां पर rate change हो रहा है that's why we are calculating marginal relief increase in tax कितना आया जी increase in tax minus कर दो 330 3375 या asset 209625 209625 209625 हाजी कोई दिक्कत प्रेशा नहीं यहां तक यहां तक कोई दिक्कत प्रेशा नहीं increase in income कितनी है increase in income sir 2 lakh 9625 marginal relief यही minus कर दो 9625 330 3375 minus 9625 32 32 93 750 का 4% 1,31750 add करा दूं तो total tax liability आगे मेरी 34 2,404,355,500 जी चलो जी चलो बताओ कि सी को कोई डाउट हो कोई परेशानी हो तो यूं आसक में without any Glas 2020 अ मज़ा आ रहा है कि दोस्त नहीं आ रहा है हाँ जी मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है मज़ा आना बहुत जरूरी है मेरे दोस्त मज़ा आना अति आवश्चक है आपके लिए अति आवश्चक है थोड़ा सा complicated कर दें situations को जल्दी बोलो थोड़ा सा complications में डाले situations को practically सीखना था direct text कभी किया है exam में इतना दिमाख लगा लगा के कि slab rate गलत नहीं होना चाहिए 5 लाख बोला जाए 5 लाख लगना चाहिए compare कर भाएंगे तो 5 लाख 5 लाख ही लगेगा अगर आपने इस तरीके से सॉल्व किये हैं दोस्त तो आप राइट पात पर हैं सिर्थ हो सकता है लग ने आपका साथ ना दिया और अगर आपने इन तरीकों से क्रिश्चन सॉल्व नहीं किये हैं आप गलत रास्ते पर थे अब आप राइट रास्ते पर हैं सही रास्ते पर हैं चलो अब इसमें थोड़ा सा तड़का डालेंगे स्पेशल इंकम का सर मतला सर जमाक वीडियो को पॉस कर दो ब्रेक ले लो पांस से दस मिनट का अगर लगता है तो अधरवाइज आगे कंटीनि स्पेशल इंकम का इसमें तड़का डालना जुरूरी है इसी की कैजूल इंकम है 1 क्रोड 2 लक का का कैजूल इंकम है कैज्वाल इनकम है कैल्कुलेट टेक्स लाइबिलिटी कि कितना असान लग रहा है एक यह तो बच्चा निकालना चाहेगा ओवियूसली तुम निकालोगे obviously तुम निगालोगे casual income calculate tax liability सिर्फ casual income your time starts now फटाफट मेरे दोस्त थाफ़ड दोस्त झाल हो गया होगा अभी तक जो मेजर पॉइंट थे बागी तो कैल्विलेशन वही है जो मैंने अभी करवाई है में जो पॉइंट्स है वो क्या है कैज्वल इंकम सबसे पहली बात आप टैक्स रेस निकाल के बताओ उचे टैक्स अंड एक्च्वल इंकम मुझे ये बता दो फिर मैं मान लूँगा कि आपका इसमें कोई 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 दिक्कत नहीं है सर सबसे पहली बात मैंने कल आपको एक कॉमसेट पढ़ाया था अगर मेरी अगर मेरी इंकम अगर मेरी इंकम स्लाइबरेट अचीव नहीं कर पा रही तो मैं वो स्लाइबरेट स्पेशल इंकम से दोंगा तो क्या मैंने आपको कल ये बोला था कि कैज्वल इंकम से आप डेफिशेंसी एड़ेस्ट कर सकते हैं यस और नो सर कैज्वल इंकम से डेफिशेंसी कभी एड़ेस्ट नहीं कर सकते पहली बात दूसरी बात आप casual income पर क्या tax rate लेते सर अब्योसली 30% तो tax हो गया इस पर 102 का 30% 30,60,000 tax हो गया इस पर 30,60,000 हाँ सर इस पर सर चार्ज लगेगा 10% या 15% सर वन्स यार से अबाव 15% का 15% 44,59,000 टोटल कितना आगया जी सर यह आगया 35,19,000 इस में से माइनस करवाओंगा marginal relief जो आएगी मेरी working notes से हाँ सर उसके बाद हवन यग में कुंडली डालेंगे 4% जो हम करते ही हैं विदी विधान से विदी विधान लगाएंगे अपना 4% का चलो पहले marginal relief निकालते हैं सबसे पहले चुप चाप यही फिगर लिखने का 35,19,000 इसको compare किस से करवादो सर इसको compare करवादो 1CR से 1CR का 30% सर 30,000,000 या वह उसकर elaborate लगाओ नहीं मैंने बोला था जो comparison 90 किलो के पहलबान को 90 किलो के पहलबान से ही लड़वाओगे तो इसमें अगर आपने 30% लिया है deficiency नहीं दी है तो इसमें भी आप deficiency नहीं दोगे 30% का flat rate लगाओगे चलो 1CR 30,000,000 जल्दी बोलो कितना है सर 1CR 1CR का 30% 1CR का 30% सर 30,000,000 प्लस 10% सर्चार्ज को लगाएगा 3,000,000 कितना हो गया यह क्या है अपका 10% का सर्चार्ज यह होगा 33,000 तो माइनस करवादो 33,000 सर 2,19,000 2,19,000 increase in tax 2,19,000 2,19,000 से increase हुआ increase in income income में कितना incremental हुआ सर इंकम में केवल 2,00,000 रुपे बढ़े 2,00,000 मैंने क्या बूला था कभी negative नहीं आना चीए positive आना चीए marginal relief 19,000 35,00,000 35,00,000 का 4% 35,00,000 का 4% 35,00,000 का 4% 35,00,000 का 4% यह आ गया जी 1,40,000 36,00,000 your final answer your final answer हां जी मेरे दोस्त 36,00,000 36,00,000 यह सुनो कोई दिक्कत एकदम दिमाग में इस साइम छप गया होगा बस मैंने कल का एक concept छोटा सा recall करा दिया कि आपको deficiency का benefit नहीं मिलेगा tax liability निगालते टाइम दूसरा फ्लैबरेट का benefit नहीं मिलेगा casual income में फ्लैट 30% से tax rate करेंगे कल को अगर आपके सामने आसा question आ जाता तो हो सकता है आप क्या हो जाते हक्के बक्के और हक्के बक्के हो जाते तो हो जाती दिक्कत यस और नो बलो यस और नो आसर अगला question करें आसर करो चलो Mr. Jai aged 25 years resident individual wants you to compute is tax liability मुझे आप से हुई है कि आप मेरी tax liability जरूर calculate करेंगे जब मुझे जब मेरे पास जब मेरे पास जब मेरे पास जब मेरे पास short term capital gain था triple 1A का 50,75,000 रुपे now your turn निकालो निकालो मेरे share मेरे दोस्ट मेरे घोडे तुम पर दाव लगाया है मैने पूरा का पूरा दोडो मैदान में जितना दोड सकते हो जहां तक दोडो के पूरा मैदान तुमारा होगा जहां तक दोडो के पूरा मैदान तुमारा होगा कोई कैसा भी कृष्ण दे दे तुमार नहीं खा सकते किसी भी कीमत का दोडो निकालो short term capital gain triple 1A का मैंने आपको पूरे concept समझा दिए casual income का इससे पहले मैंने इसी लिए अपने से करवाया था कि आप एक वरत निकालो पाओगे अब निकालो पटापट short term capital gain triple 1A short term capital gain triple 1A जिसका तुम्हें था इंतजार दोस्त इस बार मैं 24 में पास होना किसी भी हालत में चाहे कुछ हो जाए धरती धरती उदर हो जाएगी लेकिन तुम्हारा पास होना बहुत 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 जरूरी है मेरे दोस्त तुम्हारे घरवालों के लिए भी तुम्हारे parents, guardian, भाई, बहन, छोटे, बड़े, teacher जो भी है, जो भी आसप्रोस महले में है, उन सभी के लिए तुम्हारा पास होना बहुत जरूरी है So work hard and then party hard, always पहले hard work करो, फिर party hard करो So work hard and then party hard, always So work hard and then party hard, always and then party hard, always Do the wanna party hard work, always you know, we have a great party hard, always झाल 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 चलेजे उमीद है कि आपने कर लिया होगा अब अपना आंस्वर मिलाओ एक बार कितना ठीक किया कितना नहीं पहली बाद शौट टर्म काप्लिक इंटरप्रोवा ने किस रेट पर टैक्स होगा आपको यह पता हो ना चो यह 10 परसेंट 15 परसेंट 20 परसेंट 25 पर टैक्स होगा सर 15 परसेंट ठीक है अब मुझे बताओ कि क्या डिफिशेंसी का बेनिफिट मिलेगा हां सर स्पेशल इंकम से मिल जाएगा सर डिफिशेंसी मतलब क्लाइबरेट का बेनिफिट मिलेगा हां सर मिल जाएगा ठीक है दो बाते होगे हां सर पिछले वाले एक्जांपल में क्या था कैजवल इंकम थी कैजवल इंकम से डिफिशेंसी का बेनिफिट नहीं मिलता, ठीक, तो tax on actual income, निकालो फटापट, tax on actual income, 50,75,000, 50,75,000, 50,75,000, धाई लाग की deficiency अटा दे, सबसे पहले, हाँ सर, यह आ गया, वो 48,25,000 का, का 15%, हाँ सर, का 15%, प्लस, इसमें add करा दो 10% का सर्चार्ज, प्लस, इसमें add करा दो 10% का सर्चार्ज, 7,2,3,75, दोनों मिला के total आए आपके, जिसका तुम है, 48,25,000 का, 15% प्लस 10%, 79,61,25, आज पता नहीं जुबान को क्या हो रहता है, माइनस करवा देंगे, इसमें से marginal relief, जो आएगी मेरी working note से, जो भी आएगा विदी विधान से, health and education says, उसमें add कर देंगे, 4%, जो भी last में निकल कर, आएगा मेरा, वो आएगा मेरा tax liability, यस और नो, यस और नो, हाँ सर, ठीक है, आउफ टापट, वर्किंग नॉट निकालो, वर्किंग नॉट में सबसे पहले जो tax है, 7,96,125, एक tax हो गया, दूसरा tax क्या होगा, सर बिना इसके, 75,000 के, चलो, 50,000,00 पर निकालो, 50,75,000, मीनस 75,000, नॉर्मल इंकम 50,000, मीनस 0,5,000, 47,50,000 का 15%, यह आगया, 7,125, 00, मीनस कर वा देंगे, 7,96,125, यह आगया, 83,625. increase in tax increase in income increase in income कितना है 75,000 कभी भी figure negative में नहीं आनी चाहिए positive रहनी चाहिए margin relief कितना निकल के आया 8625 8625 79,6125 78 यह आगया 78,75,00 का 4% यह आगया 3,15,00 8,19,000 आपका फाइनल रान वह दिक्कत परिशानी किसी भी दरें की बहुत असान है सर्! you चोटकियों में निकालते हैं hahaha आप हमके शन्ना नुचोटकियों में निकालते हैं चोटकियों में ऐसे करके ऐसे करके बहुत बड़िया किसी बच्चे का एक छोटा सा डाउट यहां पर हो सकता है कैनी रहूं होगा हो सकता है क्या सर डाउट सुन लो बच्चे का क्या है सर जब मैंने 50,75,000 में से धाई लाग की रिवेट दी तो मेरा 48,25,000 आगी से गर तो सर मैंने इस पर सर्चार्ज क्यों लगाया यह तो 50,00,00 से नीचे आ गई ना सर यह तो 50,00,00 nीचे है तो मैं सर्चार्ज लगा तो रहा हूं इस पर यह 10 पर से जों सर्चार्ज लगा दिया मैंने इस पर यह एक डाउट वो सकता किसी बच्चे का लेकिन अगर आपने कल की कलास ध्यान से सुनी होगी तो मैंने बताया था सरचार्ज के लिए जो मैं फिगर देखता हूँ वो मैं फिगर देखता हूँ टोटल इंकम की ना की इंकम आफ्टर डेफिशेंसी या इंकम आफ्टर स्लाबरेट अंगender कbon अभी वी चेक नीए करते हम चैक करते ही क्या है आपको बocide आया था चल्दी बोलो मैंने आपको बोला आपको लिख्वाया था यह duham करवाए था पाचो हैड की इंकम को एंड करदो माइनस डिडक्शन करदो तोटल इंकम निकल कर आएगी अगर आपकी टोटल इंकम एक सेकंड मैं अभी दिखा देता हूं आपको अगर आपकी टोटल इंकम पचास लाग से ज्यादा है यह देखो अगर आपकी मैंने कहा था हाइलाइट कर लेना अगर पहनो तो टोटल इंकम 50 लाग से ज़्यादा है तो सर्चार्ज लगेगा टोटल इंकम पाट लाग के उससे कम है तो रिबेट मिलेगा और टोटल इंकम और टोटल इंकम का मतला बजाया था नॉर्मल इंकम प्लस स्पेशल इंकम माइनस डिड़क्शन आपकी क्या आज जाएगी टोटल इंकम तो बच्चे जो भी अगर आपका डाउट हो कि सर हमने तो 48 लेक पर क्यों एड करवा दिया 48 लेक आ गया था नहीं एक लास्ट एक्जांबल तर आखी क्लास खतम फिर नहीं आखी क्लास खतम नहीं होगी उसके बाद क्लास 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 अपना काम क्या है अपना काम यह है आपको पहले notes से revise करवाना आपके batch के लिए यह कि full exam oriented या exam पर पड़ बैच है आपका pass करवाना मेरा जुरूरी है पहले आपका revision करवाना फिर आपको class में आकर concept समझाना फिर आपको concept समझाने के बाद आप उस concept पर class में question solve करवाना फिर आप question bank से अपने question कर सकते हैं या आपको homework देना तब जाकर मेरा एक chapter फतम होता है तब आप path pass होने के path पर है path वो होना चाहिए आपका pass होने करक्स क्या है साब करक्स यह है मैंने आपकी normal income लिग normal income लिग आपने normal income पर लगा दिया और charge deficiency और सारी चीज निकाल के आपने margin relief निकाल ला है हाँ sir normal income के बाद हम लोग ने casual income देखी casual income में deficiency आपको नहीं मिले deficiency आपको नहीं मिले उसके बाद मैंने देखा उसके बाद मैंने देखा short term capital gain triple one A इसमें आपको deficiency मिली यस सर और flat rate पर tax लगा यहां पर भी flat rate पर tax लगा था हाँ sir flat rate पर यहां पर भी आपका flat rate पर tax था हाँ sir उसके बाद एक जो concept है वो मैं लिखवा दे रहा हूं मैंने question नहीं करवाया है अगर अगर आपका long term capital gain one one two होगा तो उस पर क्या होगा deficiency मिल जाएगी हाँ sir flat rate हाँ sir flat rate भी होगा और deficiency भी होगी हाँ sir सर एक बात बतलाओ यह जो आप लिखवा रहे हो जड़ा इसमें मुझे बता सकते हो कि किऊ नहीं लिखवा रहे आपने तो तीन concept मुझे बताए थे कल deficiency भी बताए था flat rate भी SI bit beta था और क्या बताया था तिपूर Zahlностью ही 57 बताया था सरचार्ज भी बतायाथा रवीट भी बताया था तर आपने सरचार्ज बतादिया deficiency बता है आप यहां पर रिबेट का जिकर क्यों नहीं कर रहे हूं, sir प्लीज बतला ओ, sir, please, sir भाई, एक बात बता, कल मैंने तरे को एक बात बताई, sir, क्या, sir, charge और रिबेट एक साथ आ सकते हैं, क्या, एक मयान में दो दलबार आ सकती हैं, क्या, मैंने कल ही आपको बतला आया, sir यह देखो क्या सरचार्ज और रिबेट एक साथ आ सकते हैं क्या यह mutually exclusive क्यों क्योंकि सरचार्ज 50 लाग से शुरू होता है साब 50 लाग से उपर से और रिबेट 5 लाग पर खतम हो जाती है तुम जहां से सोचना शुरू करते हैं मतलब जहां से जहां से मेरी सोच खतम होती है वहां पर तो लोग सोचना शुरू करते है मतलब सरच दुगारा से जहां पर मेरी सोच शुरू होती है या पर जहां पर मेरी सोच खतम होती है वहां से लोग सोचना शुरू करते है यहां पर भी आई है रिबेट यहां से तो शुरू खतम हो जाती पांच लाग पर और चार तो पचास लाग से शुरू होता है तो दोनों चीज़ एक साथ कैसे आ सकते हैं कैसे आ सकते हैं How it is possible No, that's why mutually exclusive कोई एक चीज़ ही रह सकती है ठीक है ठीक है जी ठीक है सर, मान लिया सर हमने आपने कहा और हमने मान लिया बहुत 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 एक चोटा सा बात, चोटी सी बात के साथ और अपनी वानी को अभी विराम नहीं देंगे Long Term Capital Game करक्स लिखवा रहा हूं साब करक्स लिखवा रहा हूं ध्यान रखने इस बात Long Term Capital Game 112 AAA उसमें क्या क्या होगा क्या उसमें क्या क्या होगा सर Deficiency मिलेगी हाँ सर मिलेगी Flat rate मिलेगा हाँ सर मिलेगा एक चीज और मिलेगी उसमे इस वाले में एक चीज और मिलेगी Exemption एक लाख रुपे की Exemption क्योंकि यह 112 Capital A है और उसमें एक लाख रुपे की Exemption मिलती ही है बोलेजी मजा आया पढ़ने में कुछ लगा हटके किया लगा लग रहा है कि पास हो जाएंगे मास्तर जी के इन तरीकों से है कोई क्यूश्चन बचा हुआ है क्या अभी तक अभी तक कोई क्यूश्चन बचा है बोलो करक्स करक्स है करक्स नोट डाउन कर ले न नॉर्मल इंकम आएगी तो सारी चीज़े में फिर तो कोई दिक्कत है ही नहीं casual income आएगी deficiency नहीं दूँगा पर लगाऊंगा short term llegar 1-1 आएगा deficiency भी दूँगा flat rate भी दूँगा 1-1-2 आएगा deficiency भी दूँगा flat rate भी दूँगा 1-1-2 capital है deficiency flat rate plus एक लाग की extra exemption भी मिलेगी is there any doubt is there any doubt no sir एक question जो मैंने बोला था कि आज की class का last question होगा जो ये question करवा रहा हूँ अभी तक CA intern में नहीं आया है लेकिन जो कि आप exam news levels है तो हो सकता है आज नहीं तफस लेवल CA inter level तक का इससे उपर यहां से question नहीं बनेगा guarantee है मेरी Mr. Raju has normal income 21 lakh long term capital gain 30 lakh calculate tax liability calculate करो जे ये लास्त है सर इतना छोटा सा दो लाई नो में मैंने यहां पर दो लाई ने लिखी वो पता है क्या लखेगा एक्जाम में Mr. Raju is 30 years resident in India earned income from the salary had 21 lakh and at the same time he has long term capital gain under section 112 30 lakh इसका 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 एक घर है मुंबई में है वह उसने बेच दिया वो तब खरीदा था इतने में हुआ था आप करक्स देख लेए ना लॉंट पर लेगा निकलेगा फिर बात को भूमाएगा मैंने करक्स में आप तो समझाने के लिए अपना time दीन सेव करने की क्योंकि यहां पर हम क्राक्टिस कर रहे हैं हम लेंगवेज की प्रैक्टिस नहीं कर रें हैं आपक्स नोट टीचर और इंग्लिश आण टीचर ओफ टैक्सेशन अन ड्रेक्सेशन ठीक है चलो फटा आपको इसको सॉल्व करो एल सून एल पॉसिबल टोटल इंकम देख लेना कितनी बन रही है हिंट मैंने दे दिया है आपको फटा फट करो फिर हुआ हुआ है हो गया सर अभी नहीं करो फटा फट फटा फट करो हुआ है हुआ है चले जी हाने होप सो उमीद है कि एक इस चन्सौल हुआ होगा अंसर सबसे पहले एक छोटी सी ट्रीके इसमें चोटी सी जिसने वह समझ ली वही वी आर दर फ्यूचर अली बात हो जाएगी हम ही फ्यूचर है हाए कौन हमसे आगे और कौन चलो एक सोन ल्टी सी जी लॉंग ट्रम क्याप्टल गेंट एक सोन नॉर्मल इंकम 30 lakh पर 30 lakh का 20 % नॉर्वल इंकम 21,00,00, 20,00,000,00 में से धाय लाग्स लैब माइनस करो, धाय लाग्स लैब माइनस करो, आख विनलाग माइनस दस लाग का 30% प्लस एक लाग बाराह जार पान वह यह आ गया, 4,42,500, 4,42,500 हाँ सर, add करो यह आगा सर, 10,42,500 क्या मेरी total income above 50 है हाँ सर, total income above 50 है surcharge add करो 10% surcharge add करो 10% 10,42,50 सीधा 1,0 इसमें से अटा दिया 10% आजाएगा सीधा 10%, 1146,750 1146,750 हाँ सर, माइनस करो marginal relief जो आएगी मेरी working note से जो भी आए उसमें अपना HEC add the rate 4% add करा देना जो भी निकल कर आए आपकी tax liability होगी वो सर, working note आजाओ सर, वो नई बात क्या थी अभी रुको marginal चल सबसे बढ़िया बात अब मुझे एक बात बताओ ध्यान से समझना ध्यान से, ध्यान से, ध्यान से समझना चलो पहले एक बार ये वाला कारी करम कर लेते हैं 50 lakh वही आप इसमें से माइनस करवाओगे तब जा कि आपका निकले का इंक्रीज इंटेक्स टोटल इंकम कितनी है सर 51 lakh अब मुझे गताओ और दोंडों कितना है सर ये स्लाबरेंट का है और ये 20% का है यहां पर confusion आ जाएगी बच्चे को एक्जाम में जाके हो सकता है बच्चा इसको गलत करके आजाए कोई बड़ी बात नहीं है क्या करेगा जो 1,00,00,00,00,00 1,00,00,00,00,00,00,00 पर ये जो 1,00,00,00,00,00,00,00,00 पर आपको पुफटाना है ये अप कहां से ख़ता होगे इस दिपैंटर सोन यू इक अलाबरेंट नॉर्मल से मैने सबनाव और या स्ल्ठीशियस से मैने सबनाव गे सर मैं वहां से माइनस करूँगा जहां से मेरा टेक्स सेव जादा होगा अगर चार्ट अपके सामने टेबल पर बैठा है आप उसके सामने लैप्टॉप फोल के बैठा है आपके दिमाग को पता है अरे च्छोटी सी बात है नॉर्मल इंकम ट्वेंटी वन लेक्ट कितना है अ तो मैं कहां से माइनस करवाँगा यहां से बस यही इसमें एक ट्रिक थी कि एक्जाम में अभी तक आप आपने क्यों से किशन सॉल्व किये थे सिर्फ एक टेक्स रेट के या तो फ्लैट 30 15 10 परसेंट कुछ भीतर रहता या फिर स्लैब रेट वाला ही था तेकिन यहां पर म पच्चे ने दिमाग के अप्लिकेबिलिटी लगाई की नहीं लगाई यहां पर फस्ट नॉर्मल इंकम 20 लाक रुपे प्लस लॉंग ट्रम कैपिटल गेन 30 लाक रुपे इस पर टेक्स कितना आया दूसरा नॉर्मल इंकम 21 लाक रुपे प्लस लॉंग ट्रम कैपिटल गेन 29 लेक कितना आया फटाफ़ निकालो एक बार फटाफ़ निकालो 20 लाक 20 लाक normal income minus 10 लाक का 30% plus 1 लाक 12,500 और इसका 6 लाक यह आगया साब 10 लाक 12,500 10 लाक 12,500 इस LTCG पर 30 लाक पर सीधा फ्लैट 20 परसेंट इस पर मैंने स्लाइब रेट लगा दिया धाई लाक वाला मेरा निकल के आया एक लाक 12,500 और दस लाक 12,500 10 लाक 12,500 नोर्मल इंकम कितना 21 लेक अब इस पर लगाऊ सर इस पर 21 लेक minus 10 लेक इस पर अभी तो हमने निकाला था कि प्लस ट्वेंटी नाइन लेक का ट्वेंटी परसेंट इस पाइफ लाक एटी थाउजंट 5,80,000 आँ सर 10,22,500 अब बताओ कौन सा लोगे अब बताओ कौन सा लोगे ये वाला की ये वाला सर ओवियसली बात है मैं ये वाला minus कुरूमा 10,12,500 मैं ज्यादा टैक्स क्यों हुआ है मैं ज्यादा टैक्स क्यों हुआ है मेरा दिमाग सराव है सर मैं normal income से एक minus कुरूमा जो 51 लेक था 51 लेक ये 52 भी करवा सकते हैं वो कुछ भी करवा सकते हैं बट आपको ये पता होना ची लाइबरेट का दे देगा वहीं पर आप यहां पर 30 परसंट यहां पर 20 परसंट 15 परसंट 10 परसंट कुछ भी हो सकता है तो इंक्रीज इंटेक्स कितना आया इंक्रीज इंटेक्स मुझे एक बार बतलाओ जड़ा 1146 750 माइनस 1012 500 यह आया 1,34,000 1,34,250 और इंक्रीज इन इंकम कितना है इंक्रीज इन इंकम है एक लाग रुपे 50 था 51 लेक हो गया तो यह हो गया 34,250 34,250 का आगया मारजनल रिलीव मारजनल रिलीव कितना आगया जी 34,250 इसमें से माइनस करवा दो 11,46,750 माइनस 34,250 माइनस करवाया 11,12,500 का 4% का 4% आ गया 4,45,00 4,45,00 4,45,00 4,45,00 add करवा दूंगा तो आ जाएगा 11,57,000 11,57,000 text library हाँ जी समझ में आया की नहीं आया कुछ भी नहीं करना था सिर्फ मैंने क्या किया एक माइनस करवा दिया एक चीज मैंने माइनस करवा दिया हाँ जी उतार लिया आपने वीडियो पोज कर लो फिर उतार लो ये भी उतार लो वीडियो पोज करके ये भी उतार ले लो होप सो अब आपके जहन में कभी भी मार्जनल रिलीव का डर नहीं आएगा मार्जनल रिलीव का डर नहीं आना चाहिए बहुत सिंपल वे में निकालना सिखा दिया कि आप मार्जनल रिलीव निकालोगे सरचार्ज निकालोगे कितने से कितना परसें निकालोगे वो सब आपको मैंने बजलाया अब इदर आजाओ नोर्स पर आजाओ उतने फटाफट जो भी बुक्स आपके सामने खुली है आप उन्हीं बुक्स से पढ़ना शुरू करो सरचार्ज इन अडिशनल टेक्स पेबल ओवर और अबाव इंकम टेक्स अब जहां पर सर आपने एक चीज ओर दे दी ये वाली चीज क्या है ये वाली चीज की कहानी ये है जुलाई 2019 में जुलाई 2019 में कोन आया निर्मला सीता रमन जी जेए जी सर्चार्ज रेट जैसे ही अई ये सर्चार्ज रेट होगे थेए 14 सब्सक्राइब करें तक से लागया बताओ इतना टैक्स रेट लगेगा और बहुं कि निकालो यहां से पैसा क्या फायदा करने का यह लोग इतना हम से टेक्स ले ले लेते हैं 37 परसेंट तक सर्चार लगा रही है पांच करोड से उपर पांच करोड उनके लिए चुन्नों सी फिगर थी वह प्रन वाक करोड़ों में पैसा इंवेस्च करते हैं चुन्नों सी फिगर खेर यार पांच क्रोड तो हमारी एक दिन में कर देते हैं हम इतना टेक्स कुण देगा उन्होंने पैसा निकालना शुरू किया मार्केंड डाउन होने शुरू हुए निर्मला सितारवन जी को समझ आया कि यार दिक्कत होने शुरू होगे उन्होंने क्या किया सेक्टेंबर 2019 में ही ओडिनेंस लेकर आए ओडिनेंस का मतलब है कि जब पारलेमेंट सेशन में नहीं होता जब पारलेमेंट नहीं चल रही होती तो ओडिनेंस के थूरू कानून बदले जाते हैं इन्होंने कानून बदला कानून मतलब इंकम डेक्स एक् इस पर अटाया इन दो पर बोले शॉट टर्म काप्लिगें ट्रिपल मने और लॉंग टर्म काप्लिगें बन बन टू ए से हम मैक्सिमम सर्चार्ज जो हुने बढ़ाया था वो अटा देते हैं इन दो पर सर्चार्ज लगेगा 10 परसें 15 परसें लोग ने का ठीक है हम थोड़ी आएथे अडिया में हम तो इंवेस्ड करने आएथे लोंग केलिए अंप एकट द भापके लिए शॉचान कर दी के वाज़ ने इतना लंब अधके लिड़ करू हमिन क्या करेंगे हम क्या करें तोजार उनीस के बाद 2020 में इन्होंने कहा यार तुम्हें काम करो इन शेर्स को खरीते वे इसे ने लेकिन इन पर हमें डिविडेंड मिलता है दिर्मला सितारिज द्रमन जी ने 2020 में डिविडेंड भी इंट्रोड्यूस कर दिया बूले ठीक है डिविडेंड इंकम पर भी डि एक लॉंग्टरम कैपिटल गेंड वण वन टू ए कुछ अलग तर क्रचांज देना पड़ता एक लॉंग्टरम कैंठी गेंड बन दो मतलब एक सिब्लेर्टी कि तो लला dost चाहिे न लॉंग कर लिए इसे लन लाग तक ये चार आइटम एड़ किये और इन में कहा आप मैक्सिमम जो सर्चार्ज रेट है वो 15% देंगे 15% से ज़्यादा नहीं लगा जब कि यहाँ पर कितना लग रहा है 25% 37% यहाँ पर कितना लग रहा है 15% तो जो चार तरह की इंकम है उन पर मैक्सिमम अभी तक कोई भी से उपर वाले गए ही नहीं है ठीक है एक क्रोड तक इसलिए उनको रखा गया था ताकि मैं यह बाला इसर्चार्ट रता सकते हैं चार तरह की इंकम पर मैक्सिमम सर्चार्ज आप कितना लगा सकते हैं 15% आप इन से उपर नहीं जार सकते हैं मेक्स तो मैक्स आप सर्चाज लगाएंगे 15फरसंट बाकी की कोई भी इन्कम हुई आधर इनकम अधर इंकम कोई भी हुई आप उन पर सर्चार लगाएंगे 10-15%, 15% 25-30-7 तक का सर्चाज आप लगा हैं लेकिन चार, चार में कौन सी? शौट टरम capital के इंटरपल बने लॉंग टरम capital इंटरम इंटरब बन बन टू है लॉंग टरम capital के इंटरम इंटरब बन बन टू उल्ट डिविदेट की इंकम इन चार इंकम पर आप max to max सर्चाज लगाएंगे 15%, 15%, 15% तक का सर्चाज लगेगा ठीक है ठीक है जी यह इनों ने निकाल दिये higher tax rate से सर्चाज आज के लिए इतना ही रखते हैं दो गंटे हो गए हैं आपकी क्लास को मैंने कहा था मैंने फॉस देहीं कहा था धीरे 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 ग्रेजुली हम टाइम बढ़ाते चले जाएंगे आज उसी का दिन है आज मंडे है 22 जन्वरी अगेन आप सभी को प्राण परतिष्ठा की हार्दिक शुब कामना है अभी तक मेरे पास message आगे हैं मैंने फोटो वोटो देख ली हैं परदानमंत्री मोधी जी ने इनोग्रेशन या प्राण परतिष्ठा या राम जन्म भूमी का जो एक्चल स्थान है राम भगवान का वहां पर उनको विराजवान कर दिया है तो आप सभी को भी धेरो शुब कामना है ऐसे ही पढ़ते रहो ऐसे ही भगती में लीन रहो मेडिटेशन करो ज्यादा फोकस नहीं बन पार है तो मोबाइल एडिक्शन का कल मैंने बताया था और फोकस करना है तो मेडिटेशन पर आ जो धेरे धेरे आप फोकस की तरफ बढ़ोगे और जो इधर उधर की बाते हैं उनमें थोड़ा कम ध्यान लगाओगे ठैंकियो सो मच आज के लिए इतना ही मिलते हैं आप से परसौं क्यों कि कल है वह तूजडेश बो प हम रखेंगे ओफ Thank you so much बबाई से किया जैहन मिलते हैं आप से पर्सौं इसी topic को आगे continue करेंगे आप से बस आज इसकी थोड़ी सी हाई हेलो करवाए Thank you so much, bye bye, take care जैहन, thank you